आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Hello guys, हमें इस क्वेश्चन में बोल रखा है कि अगर वेक्टर ए हमारा two i cap plus two j cap plus three k cap के इक्वल है, ठीक है, तो इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा ये हमें बताना है। ओके, तो देखो अगर मैं यहाँ पे बोलूँ, अगर किसी भी वेक्टर, अगर अपन यहाँ पे वेक्टर m मान लें, ठीक है, अगर कोई भी वेक्टर मैं m मान लूँ तो वेक्टर m अगर मेरा x i cap plus y j cap plus z k cap के फॉर्म में हो तो अपन वेक्टर m का मैग्नीट्यूड कैसे निकालते हैं, वो करते हैं अपन आई के कोफिशिएंट का होल स्क्वायर मतलब x का स्क्वायर प्लस j के कोफिशिएंट का होल स्क्वायर that is y का स्क्वायर प्लस k के कोफिशिएंट का होल स्क्वायर that is z का स्क्वायर। इसका स्क्वायर रूट ले लेते हैं तो वो हमारा मैग्नीट्यूड निकल जाता है वेक्टर m का। सिमिलरली यहाँ पे हमारा वेक्टर a क्या दिया हुआ है, हमें वेक्टर a दिया हुआ है यहाँ पे, देखो वो two i cap plus two j cap plus three k cap दिया हुआ है, ठीक है। हमें पूछा है मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर a, तो वो देखो क्या हो जाएगा, आई के कोफिशिएंट मतलब टू का होल स्क्वायर हो जाएगा प्लस जे का कोफिशिएंट that is to का होल स्क्वायर, के का कोफिशिएंट मतलब थ्री का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से वैल्यू क्या आ गई देखो, टू का स्क्वायर मतलब फोर, टू का स्क्वायर मतलब फोर और ये थ्री का स्क्वायर मतलब नाइन, ठीक है। तो ये क्या आ गया अंडर रूट सेवनटीन, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर ए क्या आ रहा है अंडर रूट सेवनटीन, ठीक है। तो हम देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही हो रहा, तो देखो under root seventeen option number two में गिवन है, ऑप्शन वन में सेवनटीन गिवन है, अंडर रूट नहीं गिवन है, इसलिए ये गलत हो गया। ये थर्टी फोर गिवन है, ये गलत है, ये बोला है नन ऑफ these, ये भी गलत है। तो हमारा ऑप्शन टू क्या हो जाएगा, करेक्ट। Thanks.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।